शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
nagpur के सेंट्रल जेल में सात और नमूने पॉजिटिव आ जाने से इसके साथ ही जेल में संक्रमितों की संख्या 103 हो चुकी है, जिसमें एक कैदी, दो कारागृह कर्मचारी और चार उनके रिश्तेदार बताए जा रहे हैं। संक्रमितों का इलाज अब मेयो, मेडिकल और एम्स में चल रहा है। सेंट्रल जेल में कोविड 19 के संक्रमित मरीजों की संख्या पहुंची है 103 पर। कोविड 19 के 55 और नमूने पॉजिटिव आए हैं। इसके साथ ही कोविड के संक्रमितों की संख्या 1736 हो चुकी है। चार दिनों में 231 रोगी पॉजिटिव आए हैं। अच्छी बात यह है कि क्वारंटाइन किए गए रोगी की पॉजिटिव आ रहे हैं। इससे स्वास्थ्य विभाग थोड़ी राहत महसूस कर रहे हैं। nagpur सेंट्रल जेल में सात और नमूने पॉजिटिव आए। इसके साथ ही जेल में संक्रमितों की संख्या 103 हो चुकी है। यहाँ का एक कैदी, दो कारागृह कर्मचारी और चार उनके रिश्तेदार हैं। संक्रमितों और उनके रिश्तेदारों का इलाज मेयो, मेडिकल और एम्स में चल रहा है। जेल के अस्पताल में रखे गए कैदियों के एक्सरे और खून के नमूने जांच के लिए मेयो और मेडिकल में भेजे गए। मेयो लैब में सत्रह रोगी पॉजिटिव आए। इनमें से जेल के सात, मिलिट्री अस्पताल कामठी के चार, रामटेक के तीन, झिंगाबाई टाकली का एक और रेलवे क्वार्टर अजनी का एक मरीज और काटोल का एक रोगी है। एम्स में चौदह रोगी पॉजिटिव आए। इसमें छह वीएनआईटी, छह मारुस कॉलेज और दो रवि भवन क्वारंटाइन सेंटर के हैं। नीरी की लैब में छह रोगी पॉजिटिव आए। ये सभी पांच पॉली क्वारंटाइन सेंटर के हैं। मापसू लैब में दो व निजी लैब में सात रोगी पॉजिटिव आए। काटोल में पांच और मरीज पॉजिटिव आने की खबर है। देर रात और चार नमूने पॉजिटिव आए। nagpur के सेंट्रल जेल में कोविड 19 के संक्रमित मरीजों की संख्या अब कुल मिलाकर ये समाचार बताने तक के 103 हुई है। हो सकता है कि ये आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। nagpur के सेंट्रल जेल से कैमरा पर्सन वीरेंद्र खोबरागड़े के साथ संजय मीरे, INBCN NEWS, nagpur.